जी हां दोस्तों आपने टाइटिल में तो पड़ी लिया यह वीडियो शादी की तैयारियों के बारे में अब हर घर में शादी तो होती ही है लेकिन जैसे ही शादी फिक्स होती है कैसे होगा क्या होगा क्या करेंगे कितना खचा करेंगे आधी आधी प्रशनों से सभी के मानस उलट जाते हैं आजकल के बदलते हुए तोर तरीके और लिमिटेट बजट के होते हैं यह परेशानियां और बढ़ जाती है दुला दुलन के ख्यालों से लेकर सामाजिक रीती रिवाजों का ख्याल रखना अब कोई आसान काम नहीं रह गया है और उपर से समय कम हो तो बस तो दोस्तों इनी सब समस्याओं से निदान पाने के लिए मुमेंट्स ऑफ जॉय चैनल लाई है एक अनौकी गाइड जो शादी की तैयारी के बारे में पूरी जानकारी देगी और तो और दोस्तों इसमें टेंपलेट्स भी दिये गये हैं जिसमें सिर्फ तैयारी के लिए आपको मात्र अपना डाटा एक्सेल या गूगल शीट में भड़ना है आजकल वेडिंग प्लानर की भी सेवाई लिया जाना शुरू कर दिया गया है लेकिन उसको भी आपको यही सूचना है देनी पड़ती है तो क्यों नहीं हम इतनी मैनत अपने लिए ही करें और शादी क करने भी चाहिए तो आएए देखते हैं शादी की तैयारिया कैसे करें तो मित्रों बात पक्के होते ही सबसे पहला काम होता है शादी की तारीक फिक्स करना आप इसमें यह ध्यान रखें कि वह सभी के लिए कंविनियन डेट हो और आजकल बच्चों के एक्जाम्स और वहां पर कोई दूसरा मेजर फंक्शन नहीं हो जैसे ही यह डेट फिक्स हो जाती है तुरंत ही आप सेव देट का मैसेज सभी इस्ट मिश्ट्रों को और निश्ट दर को वेज़ इसके पश्चार वेन्यू पर आपको ध्यान देना चाहिए कि यह आप डेस्टिनेशन वेड इन सभी विद्वों पर आपको ध्यान देना चाहिए साथ ही साथ आपको यह भी देखना चाहिए कि महां कितने होटेल है और एक्स्ट्रा रूम्स वगरा की जबद पड़े तो भी आपको फ्लोग दने चाहिए ऐससे ही आपको और दूसरी वेन्यूस के लिए जो कि आप ल देखनी चाहिए कि शादी के अंदर सबसे महत्वपूर्ण काम है महमानों की लिस्ट बनाना मैंने जो आपको यहां पर जो लिस्ट दी है उसमें आपको नाम एंटर करना है जिस भी व्यक्ति को बलाना चाहते हैं उसको कौन अपनी फैमिली में से बुला रहा है उनसे उनक के दो फंक्शन में आएंगे तो आप उसी साब से उसमें आप उनका एस्टिमेट नंबर और परसंस का लगाईए साथ ही साथ उनको कौन से होटल में ठराएंगे यह जहां आप शादी कर रहे हैं उस जगह पर ठराएंगे उसका रूम नंबर भी आपको देना चाहिए मित्रो अब यह जो आपको टेंप्रेट दिखा रहे हैं इसमें प्रोग्राम्स फंक्शन्स और सेरिमनीज जो सामयनतर सभी शाजी में होती है उनकी लिस्ट दी गई है जैसे की इंगेजमेंट गनेश निमंत्रन देवदर्शन संगी मैरा या भात जिसको कहते हैं महंदी हल अलदी थीम पार्टीज और जो में शादी का दिन होता है वेडिंग में वेडिंग रेसेप्शन और आजकल प्री और पोस्ट वेडिंग के कई सेरेमिनीज जूड़ने लगें तो वह यह सारे फंक्शन्स एक शादी में होते हैं शादी के अंदर दुरह दुरन के लिए यह महत्वपूर्ण है कि वह अपना प्री वेडिंग शूट अच्छे से प्लान कर लें और उसके लिए फोटोग्राफर और वीडियोग्राफर को उसी तरके की तयारी करने के लिए कि दुरह दुरन के लिए हानिमून प्लानिंग विए अभी इंपॉर्टेंट हो गया है तो उसके लिए पहले से ही रिजर्वेशन होटेल और फ्राइट्स यार ट्रेम का ज़रूर से करवा लेकि महमानों की लिस्ट त्यार होने की परश्चात मेहत्वपूर्ण काम है कि उनको इंविटेशन कार्ड भीजना आजकल ही इन प्रिंटेट कार्ड भी बनवा सकते हैं ताकि जो प्रेंड्स हैं या प्रोस्ट रिलेटिव जिनको आप प्रिंटेट कार्ड देना पसंद करें उनके लिए यह कार्ड चपा कर उनको समय रहते ही जरूर भीजवाना या अग्रे करना उचित होगा हितनों शादी में सब सेब्सपन होते हैं वेंडर्स कि शादी के अंदर बहुत सरे वेंडर्स काम करते हैं और उनमें कापी जरूरी होता है जदि आप वेंडिंग करनर इंगा यापको फायदा इतना होता है वेडिंग प्लार के साथ काम करने का कि इन वेंडर से आपको डारेक्ट की पुलर जना नुए पड़ता उसकी जम्मेवारी सारी वेडिंग प्लार्ण को कि मैं यहाँ पर आपको एक लिस्ट दे रहा हूं जो वेंडर्स आपकी शादी के अंदर संभवताया काम करें जैसे की डेकोरेटर है वेर्नी वर्नर है टैंटेज वाले हैं इलेक्रिशियन है ट्रैवल एंट ट्रांस्पोर्ट है कोरियोग्राफर है महंदी वाला है इस तर बताऊंगा जो उनके साथ आपको करने है जैसे वेंडर्स के साथ आपको एलेक्रिसिटी पावर बैकप वाटर पार्किंग नंबर आफ रोंस उसके पास कितने अविलेबल हैं कवर्ड हॉल कितने हैं किचिन फैसलिरीज क्या है ट्वैलेट्स की कंडिशन क्या है यह सारी ड क्या तरहएगा है यह सचेश का क्या क्या और कि पास से पसे हुली है इस तरह कि से अब कर वर्न के साथ आपको जो दिसकार्शन करने है कि कपकप फ्लाबरिस्ट की रिक्वाइर्मेंट होगी कौन-कौन सी जगह पर उसकी ज़रुत है कहां कहां वो डाकुरेशन करेगा गार्लेंड्स ड्राइड और ग्रूम के वो ही लेकर आएगा यद अलग से आपने इसका अज़ाब किया है कैटर जो सबसे ज़्यादा महत्ति कोना वो है उसके साथ मैनू का डिसकेशन नंबर ऑफ परसंस जो अलग लग समय पर अलग लग ओपिजन पर आपके पास आएंगे उनकी क्वालेटी ऑफ सर्विस क्या रहेगी वेटर्स कैसे उनकी सर्विस कैसी होंगी खाने के लिए बूफे में का अर्रेजमेंट होगा य विडियोग्राफर के साथ भी आपको डिसकेशन करने पड़ेंगे जिसमें नमबर ऑफ कामरामेंस कितने आएंगे विडियोग्राफर कितने होंगे इतने ड्रोन लगेंगे और किस-किस पोखेजन पर लेंगे इन सब लोगों को आप अपने इंपरटन गेस्ट और इनिए किसे भी पहले से इंट्रड्यूउस करा दें तो बहतर इंट्रडूस से मेरा बतला कि उनके बारे में जानकारी दे अपने को तो बहुत ही बहतर होता है मैं आपको यहां सबसे इंपरटन बात बता दूं कि इन शब लोगों से कौस्टिंग की बात करनी है और जो सबसे पर तो वह उनकी requirement एक दूसरे vendors के साथ है वो भी आपको अभी से ही identify करने पड़ीगी यह उस particular vendor की कोई specific requirement है वह भी आपको identify करने पड़ीगी इसी तरह किसे entertainment के लिए भी आपको उसकी quality क्या composition of music होगा क्या entertainment की programs रखें हैं यह यह आप कोई बाहर का group बुला रहा है तो वो क्या items लेक्या आएगा वो इस तरके की सारी चीज़ें आपको entertainment में discuss करने पड़ेंगे travel and transport में भी आपको taxi किस के साथ available होगी वैले service available होगी या नहीं होगी guests को एक लिए taxi कहां से आएंगी कैसे उनको pick up किया जाएगा airport से रेले station से choreographer यह दिया आप अपना friends में से कोई anchoring करेगा डीजे की availability वो खुद ensure करेगा डीजे की quality कैसे होगी यह सारे चीज़ें आपको choreographer से लेनी पड़ेंगी beautician और पार्लर जो सबसे महत्पूर्ण है जिसके वज़े से काई बार प्रोग्राम्स में डिले भी हो जाता है आप ensure करें कि उस ब्यूटिशन और पार्लर या तो नजदीक में हो क्योंकि दुलार दुलन दुलन को खास्तों से आनमेज भी लंब हो जाता है क्योंकि उसी दि सब्सक्राइब को जरूत पड़ेगी उसको भी बताना पड़ेगा और आजकल चूंकि पार्लर ब्यूटिशन की सेवाएं बहुत पहले से शुरू हो जाती है तो वह भी आपको उनका टाइम टेबिल देखना पड़ेगा इसी तरह से मेंधी वालों का भी प्रग्राम होता ह मेंधी बाले कितने लोग आएंगे कितने लोग आपके यहां मेंधी लगवाएंगे तो उन सब का इंतिजाम भी आपको पहले से ही देखा पर तो मित्रों यह सारे वेंडर्स के साथ जो डिसकेशन है वह बहुत इंपोर्टन होते हैं और यह आपने इन लोगों को सफिशन सब्सक्राइब दिया तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि वेंडर्स कोई आपको परिशान ने करेगा और आपका प्रोग्राम बहुत ही सक्सेस के साथ पूरा होगा कि शादी में एक और महतुत पूर्ण काम होता है वह है शॉपिंग लिस्ट शॉपिंग में बहुत समय लगता है और उसकी तैयारी बहुत पहले से ही कर ली जाते हैं मैंने इस लिस्ट को तीन प्रमुक भागों में बाटा है पहला ब्रैड और ग्रूम जैसा भी आपके घर है या और किसी भी तरीके की जो भी आपको अशकता हूँ उसकी आपको तैयारी करने बड़े हैं शॉपिंग लिस्ट का दूसरा हिस्ता है गिफ्ट्स वर नियर एंडियर अपने समाज में यह बहुत प्रचलन में है कि ना केवल अपने सारी मित्रों को आप गिफ्ट देना सार काम करता है बले ही कितना ही राइस हो और कितना ही मिद्ल क्लास यह गरीबार इसके लिए आपको सबसे महत्तुन काम है कि स्चादी की डेट जो फिक्स करें उसमें आप वेडिंग सीजन का में जो डेट होती है उनको वाइट करें ताकि आपी जो घौस्ट है वो कम हो जा बढ़ते हैं वेन्यों की दाम बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं बजट बनाने के लिए मैंने सारे आइटम्स की लिस्टिंग तयार ही है जिसको दो बटा गया है बजट पार्ट वन और बजट पार्ट इसमें मैंने मोस्ट्ली जो आइटम लिस्ट किये है उन पे आप अप है कि आप यदि रिव्यू बराबर करते रहेंगे तो कहां पर आपका ज्यादा खर्चा हो गया कहां पर कम खर्चा हुआ है उसके इसाब से आप उसको रिव्यू करके और एड़स्ट भी कर सकते हैं मित्रों हिंदुस्तानी संस्कृति में शादी एक महत्व पूर्ण पड़ाव है और इससे व्रहत कारिक्रम हिंदू समाज में किसी भी परिवाद के लिए नहीं होता है है लेकिन इसके लिए यह किसी एक कर्बस सक खाम नहीं होता है पूरी टीम बनानी होती है आपको अपने इश्ठ मित्रों और रिश्चदारों पर विश्वास कर नहीं होता है तो हर विषय पर हर फ UP कि लिए आप अपने ताकि जोनों में कुछ दिक्कत नहीं और उसी में आपस में कॉर्डिनेशन को आप स्वयम इन सब जिम्मवारियों से फ्री रहें इसके लिए मैंने एक टेंप्लेट दिये जिसमें आप अपनी टीम बना सकते हैं और टीम का लीडर कौन होगा और उस टीम को क्या-क्या जिम्मवारिया दी गई है क्या-क्या काम उसको करने है वो आपको लिस्ट करने में चाहिए आखिर में मित्रों मत सबसे महत्वपून बात बताने जा रहा हूं वो है कि शादी के सभी प्रमक कार्यक्रमों के लिए ब्राइड और रूम दुला और दुलन कोश यरू से शामिश्ट करना चाहिए क्योंकि आजकल उनका से बहुत इंपर्टेंट हो गया है दूसरा यह कि बजट की आप कंटिन्वस मानिटरिंग करें उसको रिव्यू करते रहें और जहां जिस मद में आपका कम खर्चा हुआ या किसी में ज़्यादा हो गया उसको आप अड़्जस्ट करते रहें तीसरा कि ड्रेस कोड के लिए आप पहले से ही इंटिमेशन सभी अपने मेहमानों को देते हैं चौथा कि हर व्यक्त हर इवेंट के लिए हर फंक्शन के लिए कॉंटेक्ट माम और नंबर सभी को पतापना चाहिए इसके अलावा एक सबसे महत्रों है कि आप आज कर जब भी किसी भी शादी में जाते हैं तो नए नए आइडियाज आपको देखने को मिलते हैं यह नए नए आइडियाज आपको गूगल पे भी देखने को मिलते हैं तो आप इन चीजों को नए नए आइडियाज को जरूर से एक्स्पोर करें और अपने मित्रों के साथ उनको ज़रूर से डिसकस करें एक और आइटम ज़रूरी है वह है गवर्मेंट लाइसेंस और परमिशन कई जगह कुछ रस्क्षन गवर्मेंट या नगर निगम की तरफ से होते हैं जैसे यदि कोई भीड वाली जगह है तो हो स सबसे आखिर में किसित्टों रिमांडर्ज सब को समय समय पर देना बहुत सब ही है तो अपने भी को रिष्टेदारों को सके हर girls Cur later कि आशा है मेंटों आपको हमारा यह वीडियो शादी कि तैयारी कैसे करें पसंद आएगा इसमें जो टेंपरेट्स दी गई है वो भी कि आपको यह बहुत बंदत करेंगी और आपकी परेशनियां दूर हो सुखेंगी यदि आपको यह वीडियो हमारा पसंद आया हो तो आप इसे जरूर से लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को भी प्रेस करें धन्यवाद